Hello friends and dear students, आज का हमारा टॉपिक है levels of structural organization in special reference to human body, जो कि एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारे B Pharm first semester first year course code BP 101T, जो कि human anatomy and physiology first है सब्जेक्ट का नाम, उसके अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और uh, इस वीडियो में हम लोग structural Organization क्या होता है, आ, उसके कौन कौन से लेवल्स हैं और इन सभी लेवल्स को आसान तरीके से डिफरेंट एग्जांपल्स के साथ समझने की कोशिश करेंगे। मैं हूं Dr Parjanya Shukla, चलिए शुरू करते हैं। हाँ, इस वीडियो में हम थोड़ा सा Body Systems जो हमारे शरीर के अंदर हैं उनका नाम इत्यादि भी आपको जरूर बताएंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं structural Organization क्या है। ये एक शब्द है, काफ़ी कॉमन शब्द है, कई जगह यूज़ किया जाता है, मैनेजमेंट के कोर्सेज में यूज़ किया जाता है, अलग अलग जगहों पर यूज़ किया जाता है। जहाँ पर भी किसी सिस्टम की बात हो रही होती है, किसी एक प्रकार के एक पूरे संस्थान बन रहा है या कोई एक ऐसा चीज़ बन रही है जिसमें कई सारी चीज़ों को मिला करके उसका कार्यभार जो है वो बदला जा रहा है। तो जैसे कि हम लोग एग्जाम्पल में, सबसे अच्छा एग्जाम्पल हम लोग अगर किसी चीज़ का लेना चाहते हैं तो वो आप अपने कॉलेज का एग्जाम्पल में ले सकते हैं या किसी किताब को एग्जाम्पल में ले सकते हैं। सबसे पहले हम एक कॉलेज को एग्जाम्पल में लेते हैं। कॉलेज हम किस जगह को कहेंगे? जहां बिल्डिंग हो, लेकिन बिल्डिंग के अंदर जो लोग हैं अगर उनकी बात करें तो बहुत प्रकार के लोग आपको देखने को मिलेंगे। सबसे ऊपर जो आपको मिलेंगे वहाँ का मैनेजमेंट, वहाँ के ट्रस्टीज जो कि वहाँ पे सारी व्यवस्थाएं करते हैं। इसके बाद उन व्यवस्थाओं को पूरी तरीके से सुचारू रूप को चलाने के लिए वहाँ पे आपको प्रिंसिपल डायरेक्टर चाहिए, उनको भी अपने नीचे कुछ लोग चाहिए जो कि बेहतर तरीके से अलग अलग डिपार्टमेंट में काम करते हैं, जिन्हें आप एचओडीज बोलते हैं। इसके बाद फिर आपके टीचर्स आते हैं, टीचर्स में भी कई सारे लेवल्स हैं, प्रोफेसर्स हैं, एसोसिएट प्रोफेसर्स हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर्स हैं। एंड then इसके बाद इन टीचर्स के बाद आप चाहिए स्टूडेंट्स, बिना स्टूडेंट तो कॉलेज होता ही नहीं है। और स्टूडेंट्स के बाद जो है भी काफ़ी सारे सपोर्टिंग स्टाफ जैसे लैब में काम करने वाले लोग, इलेक्ट्रीशियन, ईटीसी, और साथ ही साथ जो है कुछ चतुर्थ श्रेणी कर्मचारीगण जो सफाई इत्यादि या लोगों को पानी इत्यादि पिलाने का काम करते हैं, माली हैं इत्यादि, बहुत सारे लोग। इन सब को मिला करके एक ऑर्गेनाइजेशन जो है वो बन रहा है। और इसके जितने भी पार्ट हैं वो सारे के सारे क्या है, डिफरेंट लेवल्स हैं इस, और इन सब के होने की वजह से ही उस स्थान को आप कॉलेज कह रहे हैं। मान लीजिए कि आप किसी दिन सारे स्टूडेंट कॉलेज में नहीं आए तो क्या क्लास चल पाएगी? नहीं चल पाएगी। टीचर नहीं आया तो भी क्लास नहीं चल पाएगी। तो इसलिए ये सब एक दूसरे पे क्या है, डिपेंडेंट है, और इन सब के होने की वजह से उस एरिया को हम कॉलेज बोल रहे हैं। नेक्स्ट, दूसरा एक जो एग्जाम्पल है, बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है, वो है आपका बुक का एग्जाम्पल। बुक को अगर आप लोग देखें तो वो भी कई सारी चीज़ों से मिल करके क्या हुआ है, बना हुआ है। कैसे? जैसे वो आप सबसे पहले ले सकते हैं वहां पे अल्फाबेट्स, जैसे यहाँ पे भी लिखा हुआ है तो अल्फाबेट्स लेंगे U N I C double L U L A R, cellular लिखा हुआ है, यूनिसेलुलर।
तो ये जो यू एन आई है ये क्या है, अल्फ़ाबेट्स। अल्फ़ाबेट्स को मिलाने से क्या बनते हैं, वर्ड्स। कई सारे वर्ड्सों को मिलाने के क्या बनता है हमारा एक सेंटेंस, और कई सारे सेंटेंस को मिलाने से क्या बनता है एक पैराग्राफ। कई सारे पैराग्राफ्स को मिलाने से बनता है आपका एक चैप्टर, और कई सारे चैप्टर्स को मिलाएंगे तब जाकर क्या बनेगी आपकी एक बुक। तो जो बुक है उसको कई लेवल्स पे हम बांट रहे हैं, और ये सब कुछ एक ऑर्गेनाइज्ड वे में हमें देखने को मिलता है, एक सिस्टम में देखने को मिलता है, और इसी फिनोमेना को हम क्या कहते हैं, structural Organization. आइए अब बायोलॉजी के रेफरेंस में बात करते हैं। तो जब हम लोग बायोलॉजी में देखते हैं तो काफ़ी प्रकार के हमें ऑर्गेनिजम्स देखने को मिलते हैं। जो सबसे सिंपलेस्ट ऑर्गेनिजम्स हैं हमारे, जो सबसे सिंपलेस्ट जीव हैं हमारे, वो यूनिसेलुलर या सिंगल सेल होते हैं, जैसे कि बैक्टीरिया है, वायरस है, ये एक सेल के बने होते हैं, सिंपल एक सिंगल सेल के, उसी के अंदर उनके जीवन की सभी एक्टिविटीज जो है होती हैं। और अगर वो कॉलोनीज में पाए जा रही हैं, एक से ज़्यादा है एक ही जगह पे, जैसे मान लीजिए ई कोलाई बैक्टीरिया है तो ढेर सारे बैक्टीरिया सेल जो है एक साथ जमा हुए हैं। तो बैक्टीरिया एक सेलुलर नंबर नहीं, आ, मतलब वर्ड नहीं है, it is a plural number. कहने का मतलब जब भी आप बैक्टीरिया बोलोगे तो कॉलोनी की बात हो रही होती है, यानी कई सारी सेल्स एक साथ बैक्टीरिया की एक जगह पर उपलब्ध है। तो ये सभी सेल्स जो होती हैं अलग-अलग अपने काम को, अपनी लाइफ एक्टिविटीज़ को इंडिपेंडेंटली करती हैं, यानी एक दूसरे से उनका कुछ लेना देना नहीं होता है। ये होता है क्या हमारा यूनिसेलुलर सेल का structural Organization. जबकि मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म जो होते हैं, जैसे मान लीजिए कि कोई आपने बोर्ड पढ़ा जिस पे लिखा हुआ है कि रास्ता इधर से है, बहुत ही छोटा सा है, या एक तीर बना दिया, रास्ता लिख करके तीर बना दिया, वैसा कुछ ये हमारा एक्टिविटी कर रहा है बैक्टीरिया। मतलब एक बोर्ड को देखने से ही पता चल गया कि रास्ता के बारे में बताया जा रहा है और रास्ता इस साइड से है। लेकिन जब हम एक बुक में किसी रास्ते को, किसी मैप में किसी चीज़ को ढूंढ रहे हैं तो काफ़ी सारी बातों का हमको ध्यान रखना पड़ता है। वो क्या होता है हमारा मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म। जैसे ह्यूमन, ह्यूमंस जो है हमने पहले भी कहा कि काफ़ी कॉम्प्लेक्स एक बॉडी स्ट्रक्चर है या एक फंक्शनल लेवल पे भी काफ़ी कॉम्प्लेक्स है। तो यहाँ पर डिफरेंट प्रकार की सेल्स हैं अलग अलग तरीके की, और ये सभी अलग अलग तरीके की जो सेल्स हैं उन सभी के अपने अपने एक स्पेसिफिक क्या होंगे, एक्टिविटीज़ हैं, और उन सभी स्पेसिफिक एक्टिविटीज़ को वो अलग अलग तरीके से अपना अपने हिसाब से उसको क्या करती है, परफॉर्म करती है। लेकिन इतना कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनाइजेशन है इन सेल्स का या इन टिश्यू लेवल्स का, जहां पर हर एक सेल तो स्पेसिफिक फंक्शन तो कर रही है, लेकिन ये दूसरे सेल्स या दूसरे सिस्टम के ऊपर डिपेंडेंट होती है। जैसे आपने कहा कि आपके शरीर को भोजन इसके इसलिए चाहिए क्योंकि आपको एनर्जी चाहिए। ये एनर्जी जनरेशन करने में आप देख रहे हैं कि डिफरेंट प्रकार की सेल्स लग रही हैं, कोई सिक्रेटरी सेल्स हैं, कोई एब्जॉर्प्टिव सेल्स हैं, कोई जो है आपका बोन जो आपके दांत हैं जैसे, वो उस भोजन को छोटा कर रहे हैं, एंजाइम्स जो आ रहे हैं वो उसको तोड़ रहे हैं, और तोड़ने के बाद, पचने के बाद वो कनेक्टिव टिश्यूज यानी ब्लड के द्वारा उसमें से जो उपलब्ध ग्लूकोज इत्यादि है वो दूसरे सेल्स तक पहुंच रहा है। तो ये आप देख रहे हैं एक सेल जो है वो दूसरे सेल के ऊपर क्या हो रही है, यहाँ पर डिपेंडेंट है, एक दूसरे के साथ मिल के काम कर रहे हैं, यानी कि प्रिंसिपल जो है एच ओ डीज के ऊपर डिपेंडेंट है, जो हमारे वर्ड्स हैं या जो हमारे क्या नाम है, सॉरी, जो हमारे पैराग्राफ्स हैं वो सेंटेंस के ऊपर डिपेंडेंट है, सेंटेंस जो है वो वर्ड्स के ऊपर डिपेंडेंट है। तो कुछ इस प्रकार का एक कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनाइजेशन ह्यूमन शरीर के अंदर देखने को मिलता है। अब जरूरत यह है कि क्यों हमें structural Organization पढ़ने की आवश्यकता है। हमने कहा कि हमारा शरीर काफ़ी कॉम्प्लेक्स है, उसके स्ट्रक्चर्स काफ़ी कॉम्प्लेक्स हैं, उसके फंक्शन काफ़ी कॉम्प्लेक्स हैं, लेकिन हम देखते हैं आम जीवन में बहुत ही सिंपली हम किसी भी काम को कर रहे हैं, हम आपसे अब आपको पढ़ा रहे हैं, हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम अपने आप काम कर रहा है, हमारा जो अदर सिस्टम्स हैं वो सारे सिस्टम अपने काम करते चले जा रहे हैं, बड़ी स्मूथली काम हो रहा होता है। क्यों? क्योंकि ये structural Organization कुछ इसी प्रकार से मेंटेन है कि सभी चीज़ें अपने आप होती रहें और अच्छे से किसी भी ऑर्गेनिज्म को, किसी भी जीव को, किसी भी ह्यूमंस को जिंदा रहने के लिए इन structural Organization के डिफरेंट लेवल्स का सही तरीके से काम करना बहुत आवश्यक है। तो आइए अब बात करते हैं लेवल्स की। जैसे अभी अभी हमने बुक का एग्जांपल लिया, आपके कॉलेज का एग्जांपल लिया, तो डिफरेंट लेवल्स हैं। जो एच ओ डीज़ हैं उनका लेवल अलग है, प्रिंसिपल का लेवल अलग, आपके क्या नाम है टीचर्स का लेवल अलग, हमारे स्टूडेंट का लेवल अलग, सभी का एक लेवल है। हायरार्की सिस्टम में रखेंगे तो एक के बाद एक, यानी से बड़े से छोटे में आप उसको बांट सकते हैं। जैसे बुक के भी सिस्टम में हम लोग वर्ड्स को, लेटर्स को, पैराग्राफ्स को अलग अलग बांट सकते हैं। These are known as levels. तो जो हमारी बॉडी है इसमें भी कई सारे लेवल्स में हम इसे बांट सकते हैं। इसका जो लेवल स्टार्ट हो रहा है, सबसे छोटा जो लेवल होगा वो एटम्स या मॉलिक्यूल्स का है, यानी कि केमिकल लेवल जहां से ये शुरू हो रहा है। अगर एटम्स ना हो तो एटम्स के जुड़ने से क्या बनेगा, मॉलिक्यूल नहीं बनेगा। सबसे पहली चीज, एटम्स के जुड़ने से क्या बनता है, मॉलिक्यूल। मॉलिक्यूल्स के आपस में जुड़ने से बनते हैं बड़े वाले मॉलिक्यूल्स, मैक्रो मॉलिक्यूल्स, और बड़े मॉलिक्यूल्स के आपस में जुड़ने की वजह से सेल, टिश्यूज, देन ऑर्गन और फिर सिस्टम और फिर पूरा शरीर जो है वो बनता है। तो इस तरीके से डिफरेंट लेवल्स जो है हमें देखने को मिलते हैं। जब हम लोग Human anatomy and physiology की पढ़ाई कर रहे होते हैं तो जनरली हमें यहाँ पर सिक्स लेवल यानी छह लेवल structural Organization के देखने को मिलते हैं और इन लेवल्स को हम छोटे से बड़े में के क्रम में रख सकते हैं, यानी कि सबसे छोटे से सबसे बड़े क्रम में। और जब आप इस क्रम में चलते हो तो आपको छह ऑर्गेनाइजेशन सॉरी छह लेवल जो हैं वो स्ट्रक्चर structural Organization के दिखाई देते हैं। सबसे पहला है हमारा केमिकल लेवल, अभी हम लोग एक एक लेवल को देखेंगे और इसके एग्जाम्पल भी लेंगे। दूसरा है हमारा सेलुलर लेवल, तीसरा टिश्यू लेवल, चौथा ऑर्गन लेवल, पांचवा सिस्टम लेवल और लास्ट में हमारा ऑर्गेनिसोमल लेवल, यानी कि पूरे ऑर्गेनिज्म को बनाने वाला लेवल, यानी पूरे बॉडी की बात कर रहे हैं। तो देखिए सिंपली शुरुआत कहाँ से होगी? सबसे छोटा एटम और मॉलिक्यूल आपस में जुड़ेंगे, उनसे क्या बनेंगी? सेल्स, और सेल्स के मिलने से क्या बनेंगे? टिश्यूज। एक पर्टिकुलर टिश्यूज के मिलने से क्या बनेंगे या डिफरेंट प्रकार के टिश्यूज के आपस में जुड़ने से क्या बनेंगे? ऑर्गन्स। और स्पेसिफिक ऑर्गन्स के आपस में एक जैसा काम या एक जैसे फंक्शन करने पर क्या बनेगा? एक पूरा ऑर्गन सिस्टम। और ऑर्गन सिस्टम जो होते हैं उनके सभी सिस्टम के एक साथ काम करने पर आपका एक पूरा ह्यूमन बॉडी या फिर एक पूरा ऑर्गेनिज्म जो है वो तैयार होगा। तो इस लेवल्स पे हम लोग देखेंगे, ये है total 6 levels of structural organisation. आइए अब एक एक करके इन लेवल्स को देखते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे सबसे छोटा लेवल दैट इज या starting level that is chemical level. Chemical level अपने नाम से बता रहा है कि इस लेवल में हमारे एटम्स और मॉलिक्यूल्स जो हैं वो आते हैं। आप भी जानते हैं कि हमारे शरीर को बनने में काफ़ी सारे एटम्स की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि दुनिया में जो भी चीज़ अवेलेबल है वो सब कुछ किसी न किसी केमिकल, उसको हम केमिकल की परिभाषा में रख सकते हैं क्योंकि वो केमिकल से ही मिलकर के बनी हो या एटम से मिलकर के या मॉलिक्यूल से मिलकर बनी हो, चाहे वो आपकी कार हो, आपकी बाइक हो, आपकी किताबें हो, आपके पेन हो या आपका शरीर हो, कोई सब्जी हो, कोई फल हो, सभी कुछ जो है एटम्स या मॉलिक्यूल से ही मिलकर के बना है, यानी कि केमिकल चीज़ों से मिलकर के बना हो। इसीलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि केमिस्ट्री जो है वो जीवन है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। जब ये एटम्स, जैसे कि आपके जीवन में हमारे ह्यूमन बॉडी को या किसी ऑर्गेनिज्म को बनाने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है? कार्बन है, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, डिफरेंट प्रकार के एटम्स हैं। ये एटम्स जब आपस में जुड़ते हैं तो, आ, मॉलिक्यूल्स का फॉर्मेशन करते हैं। डिफरेंट मॉलिक्यूल्स डिफरेंट एटम्स के साथ जुड़ करके कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बनाते हैं, जिसे आप लोग मैक्रो मॉलिक्यूल के नाम से जानते हैं। माइक्रो मॉलिक्यूल एंड मैक्रो मॉलिक्यूल बनाना शुरू करते हैं। ये मैक्रो मॉलिक्यूल या एटम्स जो है वो इसेंशियल है लाइफ के लिए या किसी भी चीज़ के फॉर्मेशन के लिए। कुछ मैक्रोमोलिक्यूल्स के एग्जाम्पल हम लोग ले सकते हैं, जैसे कि इन कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन के मिलने की वजह से कार्बोहाइड्रेट्स बनते हैं। इन कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन इत्यादि के मिलने से आपके प्रोटीन्स या अमीनो एसिड्स बनते हैं। इन्हीं के मिलने से आपके फैट्स या लिपिड्स का फॉर्मेशन हो रहा होता है। इन्हीं के मिलने से हमें डीएनए, आरएनए जैसे मैक्रोमोलिक्यूल्स हमारे शरीर के अंदर बनते हैं। कार्बोहाइड्रेट्स जैसे कि ग्लूकोज या अदर शुगर्स, प्रोटीन्स, डिफरेंट प्रकार के आपके शरीर के अंदर जो अमीनो एसिड्स हैं, इन सभी के मिलने की वजह से ही एक छोटी सेल का फॉर्मेशन आगे चल करके होगा। तो ये सभी के सभी जो मैक्रोमोलिक्यूल्स हैं, they this is known as chemical level. Next is second one is cellular level. जब ये मॉलिक्यूल्स आपस में डिफरेंट मॉलिक्यूल्स जब जुड़ते हैं तब जा करके आपके लिए एक सेल का फॉर्मेशन वो करते हैं। जैसे आप सभी को मालूम है कि प्रोटीन और फैट के आपस में जुड़ने की वजह से सेल का जो सेल वॉल है इत्यादि उसका फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है। तो उसी के अंदर आपका न्यूक्लियस है जहां पे डीएनए आरएनए है। तो ये सब ये जो मॉलिक्यूल्स हैं आपस में कंबाइन होते हैं और सेल का क्या करते हैं, फॉर्मेशन करते हैं। और जो सेल है वो हम सभी जानते हैं कि वो एक बेसिक स्ट्रक्चर और फंक्शनल यूनिट है ह्यूमन बॉडी की, यानी हमारे शरीर की जो सबसे छोटी यूनिट है जो कि काम कर रही होती है, एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर भी दे रही होती है शरीर को और उसका जो फंक्शन है उसको भी सेलुलर लेवल पे, यानी सबसे छोटे लेवल पे वो उसको करने का काम करती है। तो सेल क्या है हमारी बेसिक स्ट्रक्चर और फंक्शनल यूनिट। नेक्स्ट, ये जो सेल्स हैं कई बार ये स्पेसिफिक स्ट्रक्चर या स्पेसिफिक फंक्शन की होती हैं। जैसे नर्व सेल है तो वो सिर्फ नर्वस सिस्टम से रिलेटेड काम कर रही है, मसल सेल्स हैं जो कि मस्कुलर सिस्टम बनाने के काम कर रही हैं, स्केलेटल सेल्स हैं जो कि बोन इत्यादि बनाने के काम कर रही हैं, एपिथेलियल सेल्स हैं जो कि आपके ऊपर की कवरिंग यानी कि स्किन इत्यादि बनाने के काम में आ रही हैं। तो ये डिफरेंट सेल्स हैं। कुछ सिक्रेटरी सेल्स हैं जो केवल सिक्रेशन का काम कर रही हैं। तो ये स्पेसिफिक स्ट्रक्चर्स हैं अलग अलग सेल्स के, क्योंकि अलग अलग कॉम्बिनेशन हो रहा है अलग अलग केमिकल का, इस वजह से, और उनका स्ट्रक्चर अलग होने की वजह से उनके कुछ फंक्शंस भी क्या हो रहे हैं, स्पेसिफिक होते चले जा रहे हैं। अब स्पेसिफिक स्ट्रक्चर या स्पेसिफिक फंक्शन वाली जो स्पेसिफिक सेल्स हैं उन सभी के आपस में जुड़ने पर हमारा तीसरा लेवल बनता है, जिसे हम क्या कहते हैं, टिश्यू लेवल। ये टिश्यू लेवल जो है आसपास के जो सराउंडिंग मटेरियल्स हैं वो और उसके पास जो स्पेसिफिक सेल्स हैं उनको आपस में जुड़ने से क्या बनता है, हमारा टिश्यू बनता है। ये और कॉम्प्लेक्स हो गया। सबसे सिंपल क्या था, केमिकल लेवल, उससे क्या बना थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स सेलुलर लेवल, और उससे कॉम्प्लेक्स क्या बना हमारा टिश्यू लेवल। ये जो टिश्यूज होते हैं वो स्पेसिफिक पर्टिकुलर फंक्शंस को ही क्या करते हैं, परफॉर्म करते हैं। और अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो आपको पता चलेगा कि ह्यूमन बॉडी के अंदर बेसिकली अगर पूरे बेसिक लेवल पर जाया जाए तो बेसिकली केवल चार तरीके के ही टिश्यूज पाए जाते हैं। वो टिश्यूज के नाम आपके सामने रख रहा हूं। सबसे पहले हमारा एपिथेलियल टिश्यू, दूसरा कनेक्टिंग टिश्यू, तीसरा मस्कुलर टिश्यू और चौथा जो है हमारा नर्वस टिश्यू। देखिए एपिथेलियल टिश्यू जो है वो हमारे शरीर के सबसे ऊपरी कवरिंग इत्यादि बनाने के काम आ रहा है, जैसे स्किन इत्यादि बनाने के काम में आ रहा है। दूसरा हमारा कनेक्टिंग टिश्यू है। कनेक्टिव टिश्यू जो है वो डिफरेंट प्रकार के टिश्यूज को आपस में जोड़ने के लिए, जैसे बोन को लिगामेंट के साथ जोड़ना है या मसल के साथ जोड़ना है, तो ये जोड़ने का काम हमारे कनेक्टिव टिश्यूज कर रहे हैं। नेक्स्ट मस्कुलर टिश्यूज जो है वो ऑर्गन्स इत्यादि को बनाने के काम में आ रहे हैं, जो कि उसको मस्कुलर लेवल जो है वो प्रदान कर रहे हैं। जैसे स्टमक बनाना है तो वहाँ पे जो मसल्स आएंगी वो कौन बनाएगा, हमारा मस्कुलर टिश्यू। और इन सब को आपस में जोड़ेगा ताकि आपके अंदर जो सेंसेशंस हैं, जो केमिकल जो एक तरीके से आप कह सकते हैं मैसेजेस हैं, जो कि ब्रेन से ऑर्गन को या ऑर्गन से ब्रेन को पहुंचाना है, आपस में बात करनी, क्योंकि ब्रेन जो है आपका वो एक तरीके से आपका ड्राइवर है आपकी बॉडी का, तो वो सारे काम जो है वो कराने का काम कौन करेगा, हमारे नर्वस टिश्यूज करेंगे। तो जनरली ये चार तरीके के टिश्यूज हैं और इन चार तरीके के टिश्यूज के आपस में जुड़ने से अगला लेवल हमारा बनता है, that level is known as organ level. Organ level में क्या करते हैं, जो डिफरेंट टाइप के हमारे टिश्यूज़ हैं ये आपस में ज्वाइन करते हैं और ज्वाइन करने के बाद एक स्पेसिफिक स्ट्रक्चर और फंक्शन वाली चीज़ें बनाते हैं, जिन्हें हम आम नाम क्या देते हैं, आम आम रूप से उसे कहते हैं ऑर्गन्स। ठीक है, अंग जो हमारे शरीर के डिफरेंट अंग हैं, ये अंग जो होते हैं इन सभी का स्पेसिफिक शेप होता है, साइज होता है। आप इसको स्पेसिफिक शेप या साइज से पहचान सकते हैं। जैसे कोई आदमी कहे ब्रेन, ब्रेन की पिक्चर देखते ही आप जान जाएंगे कि वो ब्रेन है, पेट नहीं है आपका। आपका स्टमक है, बोन्स हैं, आपके हार्ट है, लीवर है, आपके लंग्स हैं, किडनी है, जो भी कुछ है, स्किन है आपकी, ये सब के सब क्या है, स्पेसिफिक ऑर्गन्स हैं और इन ऑर्गन्स का स्पेसिफिक शेप और साइज है और साथ ही साथ स्पेसिफिक फंक्शन भी है। ब्रेन जो काम कर रहा है वो काम कभी बोन्स नहीं कर सकती। बोन्स का क्या काम है? बोन्स का काम है आपके शरीर को एक ढांचा प्रदान करना, एक स्टेबिलिटी प्रदान करना। ठीक है, तो वो तो काम कौन कर रहा है? बोन कर रहा है। लेकिन ब्रेन ये काम नहीं कर रहा। ब्रेन क्या कर रहा है? इन सभी ऑर्गन्स को कंट्रोल करने का काम तो कर सकता है, अपने मैसेजेस पहुंचा सकता है, आपकी बॉडी को एक तरफ से कह सकते हो आप उसको कंप्यूटर के रूप से चलाने का काम कर सकता है। तो ये तो ब्रेन का काम है। लंग्स, लंग्स का काम अलग है, लीवर का काम अलग है, सबका स्ट्रक्चर अलग अलग है और सभी का फंक्शंस भी क्या है, अलग अलग है या स्पेसिफिक फंक्शन कर रहा है। स्टमक का फंक्शन जो है वो स्किन कभी भी नहीं करती। इस लेवल को हम क्या कहते हैं, ऑर्गन लेवल। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले सिस्टम की तरफ, सॉरी अपने लेवल अगले लेवल की तरफ, जो लेवल है हमारा सिस्टम लेवल। सिस्टम लेवल जो है बिल्कुल जैसा कि डिफरेंट टिश्यूज़ के मिलने से ऑर्गन बन रहा था, वैसे डिफरेंट एक जैसे सॉरी डिफरेंट जो एक दूसरे के साथ रिलेटेड ऑर्गन्स हैं, इन रिलेटेड ऑर्गन्स के आपस में जुड़ने की वजह से एक अलग का लेवल बनता है और that level is known as system level. ये वो ऑर्गन्स हैं जिनका फंक्शन थोड़ा बहुत कॉमन है, स्ट्रक्चर तो अलग अलग है लेकिन फंक्शन जो है उसमें थोड़ी बहुत सिमिलरिटी है या एक किसी पर्टिकुलर फंक्शन को ये लोग मिलजुल करके कर रहे हैं, तो इस लेवल को हम क्या बोलेंगे, सिस्टम लेवल। इसे हम लोग ऑर्गन सिस्टम लेवल के नाम से भी जानते हैं। जैसे अब हम लोग एक एग्जाम्पल ले लेते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम। काफ़ी सारे सिस्टम्स हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम है, मस्कुलर सिस्टम है, एंडोक्राइन सिस्टम है, आपका रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, रिस्पिरेटरी सिस्टम है, डिफरेंट सिस्टम्स हैं। इन सिस्टम में अगर हम लोग डाइजेस्टिव सिस्टम का जैसे एग्जांपल ले रहे हैं तो बहुत सारे ऑर्गन्स हैं अलग अलग, जैसे माउथ, माउथ में भी काफ़ी सारी चीज़ें लगी हुई हैं, आपका दांत है, जीभ है, सब कुछ है, हार्ड पैलेट है, सॉफ्ट पैलेट है, इन सबको मिला करके माउथ, फिर सलावरी ग्लैंड्स, इसके बाद फेरिंग्स, ओइसोफेगस, आपका stomach, small intestine, large intestine, liver, gall bladder, pancreas, collectively इन सभी को जब आप ले लेते हैं, ये सारे ऑर्गन्स डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स हैं, इन ऑर्गन्स के जुड़ने की वजह से आपका क्या बनता है, डाइजेस्टिव सिस्टम। अगर इनमें से कोई भी ऑर्गन अपना काम न करे या वहां पे उपलब्ध न हो तो आपका डाइजेस्टिव सिस्टम क्या है, कंप्लीट नहीं होगा या डाइजेशन की जो प्रोसेस है वो पूरी तरीके से सही से नहीं परफॉर्म होगी। यानी ये डिफरेंट ऑर्गन्स के जुड़ने की वजह से जाकर के एक आपका डाइजेस्टिव सिस्टम बन रहा है। ठीक है, कई बार ऐसा भी होता है कि कोई एक ऑर्गन जो है वो एक से ज़्यादा सिस्टम में काम कर रहा होता है। जैसे लीवर की बात करते हैं, लीवर जो है हमारा एक से ज़्यादा काम कर रहा होता है। जैसे कि आपका किडनी है वो भी कई बार एक दूसरे एक दूसरे से ज़्यादा काम कर रहा होता है। कुछ रिप्रोडक्टिव सिस्टम के जो हमारे ऑर्गन्स हैं वो हमारे आ, क्या नाम है यूनिटी सिस्टम में भी काम कर रहे होते हैं। तो कई बार ऐसा होता है कि कोई एक आर्गन जो है वो एक से ज़्यादा सिस्टम में मिलकर के भी काम कर सकता है, बस इसलिए क्योंकि उसका फंक्शन दूसरे सिस्टम्स के, दूसरे ऑर्गन्स के से मिलता जुलता है या उसके साथ मिलकर के काम कर रहा है, इस वजह से हम लोग उसको ले लेते हैं। जैसे मैथ के टीचर होते हैं, कई अगर आप बड़े कॉलेज के ग्रुप में पढ़ रहे हैं तो मैथ का टीचर जो है वो कई बार साइंस के डिपार्टमेंट में भी पढ़ा रहा होता है, इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में भी पढ़ा रहा होता है, और फार्मेसी में जो हम लोग की फर्स्ट ईयर में मैथ इत्यादि होती है या बायोस्टैटिक्स फाइनल ईयर में वो भी पढ़ा रही होती है। तो इसी तरीके से एक आर्गन जो है वो एक से ज़्यादा सिस्टम्स में भी काम करता है। नेक्स्ट इज जो सिक्स लेवल है हमारा, सबसे लास्ट है, वो है एक ऑर्गेनिज्म का लेवल। ऑर्गेनिज्म लेवल जो है वो हमारा सिंपली जब ये सारे सिस्टम्स एक साथ मिल जा रहे हैं, पांच के पांच सिस्टम जो सिस्टम लेवल है या ऑर्गन लेवल्स हैं, ये सारे आपस में जब मिल जा रहे हैं, इनके मिलने की वजह से एक लिविंग, एक जीवित इंडिविजुअल का फॉर्मेशन हो रहा है या फिर एक ह्यूमन बीइंग का जो है वो फॉर्मेशन हो रहा है, या किसी भी एक ऑर्गेनिज्म, ऑर्गेनिज्म का जो है वो आपका बन रहा है वो, या वो जीवित है, अपनी जीवन की क्रियाएं जो है वो कर रहा है, ये हमें पता चल रहा है, ठीक है। और जीवन क्या है, कैसे क्रियाएं कर रही है, ये हम लोग आगे आपके सिलेबस में टॉपिक है तो उस पर भी बात करेंगे कि किसको आप जीवित मानते हैं, ठीक है। तो जो ह्यूमन बॉडी है as a different part human body जो सारा कुछ जुड़ करके एक साथ जो काम कर रहा है उसी को आप क्या बोलते हैं, ऑर्गेनिज्म लेवल या ऑर्गेनिज्म लेवल या ऑर्गेनिज्म भी आप इसको सिंपल बोल सकते हैं, या ह्यूमन बॉडी आप उसको बोल रहे हैं, तभी बोलेंगे जब सारे लेवल्स आपस में मिलकर के काम कर रहे होंगे। अब बात कर लेते हैं ये सभी लेवल्स के बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है आपका वो है ह्यूमन बॉडी के सिस्टम। उसको तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में एक शॉर्ट में सभी सिस्टम को समझेंगे और उसमें क्या फंक्शन है उसका वो भी देखेंगे। लेकिन आज क्योंकि हम लोग लेवल्स की बात करें तो, तो जो सिस्टम लेवल है वो सबसे इंपॉर्टेंट लेवल्स में से एक है। तो कई बार एक प्रश्न उठता है वाइवा में, या कई बार आप कहीं पर खड़े हैं या कोई आप क्लास में हैं, तो एक बहुत ही सिंपल सा प्रश्न उठता है कि हमारे शरीर के अंदर एग्जैक्टली कितने सिस्टम्स हैं। तो कई बार कुछ लोग नौ सिस्टम बोलते हैं, कई बार दस बोलते हैं, लेकिन एग्जैक्टली ये टोटल ग्यारह सिस्टम्स हैं। इन ग्यारह सिस्टम्स का नाम आपको मालूम होना चाहिए क्योंकि ये सभी सिस्टम जो है वो स्पेसिफिक पर्टिकुलर फंक्शन जो है वो परफॉर्म करते हैं हमारे शरीर के लिए। ये जो डिफरेंट फाइव लेवल्स हैं सिस्टम जो फिफ्थ जो हमारा सिस्टम लेवल है उसमें टोटल ग्यारह सिस्टम जो है वो ह्यूमन बॉडी के अंदर पाए जाते हैं। पहला है हमारा इंटीग्यूमेंट्री सिस्टम। इंटीग्यूमेंट्री सिस्टम मतलब आपके शरीर का जो कवरिंग इत्यादि जो है, जो स्किन है वहाँ से। दूसरा स्केलेटन सिस्टम जो कि आपके शरीर को शेप दे रहा होता है। तीसरा हमारा मस्कुलर सिस्टम जो कि हमारे शरीर के अंदर मस्कुलर जो वेट है उसको बना रहा होता है। चौथा हमारा नर्वस सिस्टम जो कि हमारे ब्रेन से उसको कनेक्ट करता है ताकि जो डिफरेंट ऑर्गन्स हैं वो ब्रेन के साथ कम्युनिकेट कर सकें। नेक्स्ट है हमारा, या कोई प्रॉब्लम है तो ब्रेन तक पहुंचा सकें। चौथा है, सॉरी पांचवा है हमारा इंडोक्राइन सिस्टम। इंडोक्राइन सिस्टम जो है वो डिफरेंट हार्मोन्स को सिक्रीट करता है जिसकी वजह से हमारे सभी बायोकेमिकल रिएक्शंस जो है वो परफॉर्म होती हैं। अगला है हमारा, या ग्रोथ इत्यादि भी हमारी होती है। नेक्स्ट है हमारा कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम जो कि हमारे हार्ट और वेसल से, ब्लड वेसल से मिलकर के बना हुआ है, जो कि जो कनेक्टिव सेल्स हैं जैसे आरबीसीज हैं, डब्ल्यूबीसीज हैं, इनको दूसरी जगह तक पहुंचाने का, पंप करने का काम करता है। नेक्स्ट है हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम जो हमें एनर्जी प्रदान करता है। अगला है हमारा आठवां सिस्टम है यूरिनरी सिस्टम, जो कि हमारे शरीर के जो वेस्ट प्रोडक्ट हैं उनको बाहर निकालने के काम में आता है। अगला है हमारा लिम्फेटिक सिस्टम, नौवां सिस्टम, जो हमारे शरीर की इम्यूनिटी इत्यादि को बनाने के काम में आता है। नेक्स्ट है हमारा दसवां जो है रिस्पायरेटरी सिस्टम। रेस्पिरेटरी सिस्टम जो है वो हमारे शरीर में जो ऑक्सीजन की सप्लाई है उसको करने के काम में आ रहा है या रिस्पायरेशन की प्रक्रिया को पूरा करने के काम में आ रहा है। और ग्यारहवां है हमारा रिप्रोडक्टिव सिस्टम, जो कि हमारे जैसे हमारे सिबलिंग्स, सॉरी एक से सिबलिंग नहीं, हमारे जैसे जो है दूसरे चीज़ों को प्रोड्यूस करने के काम में आ रहा है। क्योंकि जो ह्यूमन लाइफ की जो परिभाषा है उसके हिसाब से हमें भोजन चाहिए, हमें भूख लगती है, हम मूव करते हैं और अपने जैसे एक और ऑर्गेनिज्म को पैदा करने की क्षमता रखते हैं और उसको हम लोग क्या बोलते हैं, रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंतर्गत लेकर के आते हैं। तो ये था आज का हमारा टॉपिक, जहां पे हमने डिफरेंट लेवल्स, structural Organization क्या पहले तो समझा और फिर डिफरेंट लेवल्स को भी समझने की आ, कोशिश की कि वो कौन-कौन से लेवल्स हैं। छः लेवल्स हैं, उन छः लेवल को भी साधारण तरीके से समझने की कोशिश की, उसके अंदर है क्या, उसके एग्जाम्पल्स पे लिए। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, उसको हम आंसर करने की कोशिश करेंगे। यहाँ जो इलेवन सिस्टम हमने लिखे हैं इसको भी हम लोग ब्रीफली डिस्कस करेंगे, आपके सिलेबस में है वो, उसको डिस्कस किया जाएगा नेक्स्ट वीडियो में, हम लोग उसको लेकर के आएंगे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो का PDF link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी आप हमारे ऐप पे भी आ सकते हैं जिसका नाम है doctor P K S doctor M P S classes. Video को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए doctor P K S and doctor M P S classes को और करें अपने बी Pharm D Pharm का सपना साकार। Download the app now.